नमस्कार बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा पाँच का विषय हिंदी पाठ ग्यारह, पुष्प की अभिलाषा। पुष्प मतलब होता है फूल, अभिलाषा का मतलब होता है आपकी इच्छा। तो पुष्प की इच्छा, इसके कवि कौन थे? माखनलाल चतुर्वेदी। अब पहले हम इसके कुछ शब्दार्थ देखते हैं, जैसे चाह का मतलब होता है इच्छा, सुरबाला मतलब देवकन्या, सम्राट मतलब राजा, शव मतलब मुर्दा, हरि विष्णु भगवान मतलब रास्ता, शीश सिर, ठीक है, उसका मतलब होता है। फिर शीश चढ़ाने का मतलब होता है बलिदान देना। अब देखो यहाँ पर आपको किसका ये चित्र दिखाई दे रहा है, आप सब इस चित्र से परिचित है। भारत माता का चित्र दिखाई दे रहा है, हाथ में झंडा लेके पीछे हमारा भारत का क्या है, नक्शा है। नीचे वो किसके ऊपर खड़े हैं, पुष्प के। तो इस पुष्प की क्या अभिलाषा है वो हम इस पाठ के अंदर पढ़ेंगे। पहले हम एक बार इस पूरी कविता को गाते हैं। चाह नहीं है मैं सुरबाला के गहनों में गुथा जाऊं, चाह नहीं है प्रेमी माला में बींद प्यारी को ललचाऊं, चाह नहीं है सम्राटों के शव पर हे हरि डाला जाऊं, चाह नहीं है देवों के सिर पर चढ़ू भाग्य पर इठलाऊं, मुझे तोड़ लेना वनमाली उस पंथ में देना तुम फेंक, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने जिस पंथ जावे वीर अनेक। अब हम देखते हैं इसका हिंदी में अनुवाद। चाह नहीं है मैं सुरबाला। अब ये सुरबाला कौन है, यहाँ पर मैंने आपको बताया था सुरबाला मतलब देवकन्या। तो मेरी चाह नहीं है कि मैं देवकन्या जो देवी है उनके गहनों में गूथा जाऊँ। आपने देखा है ना कि हम भगवान को क्या चढ़ाते, फूलों की माला माला चढ़ाते। तो ये फूल देखो, ये कितने सारे यहाँ पर फूल है, देखो गुलाब के हैं ना, ये सब कमल के हैं, ये सारे फूल कह रहे हैं कि हमारे को है ना इच्छा, चाह मतलब हमारी ऐसा इच्छा नहीं है कि हम देव कन्या के गहनों में गुथे जाए, मतलब माला के अंदर गुथे जाए। चाह नहीं प्रेमी माला में बींद प्यारी को ललचाए, ललचाए मतलब ललचाना। तो हमारी ऐसी भी चाह नहीं, हम प्रेमी माला मतलब आपने देखा है ना शादी होती है तब हम फूलों की माला एक दूसरे को पहनाते हैं ना, तो चाह नहीं है कि वैसे प्रेमी की मैं माला बनकर प्यार से उनको ललचाऊं। चाह नहीं है सम्राटों के शव पर हे हरि डाला जाओ। और ऐसी भी चाह नहीं है कि जो सम्राट है, सम्राट मतलब जो राजा है, बड़े बड़े लोग हैं, उन पर मैं क्या करूं, बिछू पे हरि डाला जाओ। शव मतलब क्या होता है, जब मृत्यु हो जाती है, जब मर जाते हैं तो आपने देखा है ना लोग जो होते हैं वो क्या करते हैं, उस मृत शरीर पर, मरे हुए शरीर पर फूल डालते हैं। तो पुष्प कहते हैं कि मेरी ऐसी भी चाह नहीं है कि मैं सम्राटों के सर पर क्या करूं, सर पर हरी डाला जाऊं, उनके ऊपर डाला जाऊं। चाह नहीं देवों के सिर पर चढ़ूं, भाग्य पर इठलाऊं। और मुझे ऐसी भी चाह नहीं है कि मैं देवों के सर पर चढ़ जाऊं। देवों के सर पर चढ़ना मतलब उनके सर पर फूलों की बौछार करना। और अपने भाग्य पर इठलाऊं, और मुझे अपने भाग्य पर इठलाऊं, इठलाऊं मतलब घमंड नहीं करना है। यदि मैं देवों के सर पे चढ़ूँगा तो आप लोगों को ऐसा लगेगा मुझे बहुत घमंड है। मुझे तोड़ लेना वनमाली, उस पंथ में देना तुम फेंक। अब क्या बोल रहे हैं? मुझे तोड़ लेना वनमाली। वनमाली मतलब जहाँ पर ये फूलों का बगीचा है उसका माली। वो बोल रहे हैं मुझे तुम तोड़ लेना और उस पथ में देना तुम फेंक। और उस पथ, पथ मतलब रास्ता, उस रास्ते में फेंक देना। मुझे तुम वन से मतलब बगीचे से तोड़कर उस रास्ते में फेंक देना। मातृभूमि पर शीश चढ़ाने जिस पंथ जावे वीर अनेक। कौन से रास्ते में फेंकना? उस रास्ते पे जहाँ इस मातृभूमि के लिए अपने प्राणों को मतलब शीश मतलब अपने सर को चढ़ाते हैं। कौन सैनिक जो वीर गति प्राप्त हुए उसके पंथ जावे वीर अनेक। जिस रास्ते से उनके शवों को ले जाया जाता है या जिस रास्ते से वो लड़ाई करने जाते हैं उस रास्ते में मुझे फेंक देना। तो आपने देखा यहाँ पर पुष्प की अ, क्या अभिलाषा थी। पुष्प की एक ही इच्छा थी कि जैसे लोग देशभक्ति दिखाते हैं वैसे पुष्प भी, उसको कोई चाह नहीं थी कि वो देवकन्या का गहना बने, प्रेमियों की माला बने, सम्राटों के शव पर उसको डाला जाए या देवों के सर पर, ठीक है। और उसकी खाली एक ही अभिलाषा थी, एक ही इच्छा थी कि मातृभूमि पर शीश चढ़ाने मतलब युद्ध करने, लड़ाई करने जो लोग जाते हैं उनके रास्तों पर क्या करना, मुझे फेंक देना या उनका स्वागत करने के लिए मेरा उपयोग करना, ऐसा ये पुष्प कहता है। तो यहाँ पर देखो पुष्प के माध्यम से बताया गया है कि जब पुष्प मातृभूमि के लिए अपनी देशभक्ति बता सकते हैं तो हमें भी अपनी मातृभूमि के लिए क्या करना चाहिए, देशभक्ति बतानी चाहिए। समझ में आया आपको? तो आप सबको ये समझ में आया? धन्यवाद बच्चों।